Hello everyone and welcome to my channel judgements in criminal law. मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अमित कश्यप। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं चर्चा करने वाला हूं कि mutual divorce में जो cooling off period या अवेटिंग पीरियड की बात कही जाती है, तो यह cooling off period या अवेटिंग पीरियड क्या है, इस संबंध में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट क्या कहता है और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के बाद cooling off period या अवेटिंग पीरियड को लेकर क्या भ्रांतियां लोगों में फैली हुई हैं, इन सारे मुद्दों पर आज इस वीडियो में चर्चा करूंगा। आशा करता हूं मेरा यह वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आए इसे लाइक करना ना भूलें and if you are new on my channel then don't forget to subscribe my channel and press the bell icon to get all the latest notifications of my new videos. So let's start this video. Friends, cooling off period या अवेटिंग पीरियड को समझने से पहले आइए सबसे पहले हम mutual divorce के प्रोसेस को समझते हैं। फ्रेंड्स, जब भी हस्बैंड और वाइफ mutual divorce लेना चाहते हैं तो उन्हें फैमिली कोर्ट में एक ज्वाइंट पिटीशन फाइल करना होता है। ज्वाइंट पिटीशन फाइल करने के बाद जो पहली डेट मिलती है उस डेट में पति और पत्नी को ऑनरेबल जज साहब के सामने उपस्थित होना होता है। ऑनरेबल कोर्ट जो है वह पति और पत्नी से प्रिलिमिनरी इंक्वायरी करता है और उसके बाद उन्हें छह महीने का यह समय दिया जाता है कि वह अच्छी तरह सोच लें कि उन्हें साथ रहना है या फिर divorce लेना है। इस पूरे प्रक्रिया को कहा जाता है फर्स्ट मोशन। छह महीने के बाद पति और पत्नी दोबारा ऑनरेबल कोर्ट के सामने उपस्थित होते हैं और ऑनरेबल कोर्ट उनसे दोबारा पूछता है कि क्या आप साथ रहने को तैयार हैं या फिर divorce लेना ही लेना है। अगर पति और पत्नी कहते हैं कि नहीं, उन्होंने मन बदल दिया है, उन्हें साथ रहना है, तो बात वहीं समाप्त हो जाती है। लेकिन अगर पति और पत्नी इस बात पर तब भी एग्री कर जाते हैं कि उन्हें divorce लेना ही लेना है, तो फिर ऑनरेबल कोर्ट जो है वह उन दोनों के बीच में divorce को ग्रांट कर देता है। इस पूरे प्रक्रिया को कहा जाता है सेकंड मोशन। इस पहले और सेकंड मोशन के बीच में जो छह महीने का समय दिया जाता है उस समय को कहा जाता है cooling off period या फिर अवेटिंग पीरियड। इस कूलिंग ऑफ या अवेटिंग पीरियड को बनाने का कारण यह था कि बहुत बार यह देखा गया था कि पति पत्नी जो हैं वह बहुत ही उतावलेपन में या जल्दीबाजी में mutual divorce फाइल करते थे। बाद में उन्हें अपने इस गलती का एहसास भी हो जाता था। इस बात को ध्यान में रखते हुए इस पूरी प्रक्रिया को बनाया गया था कि अगर पति और पत्नी को फर्स्ट मोशन के बाद छह महीने का समय दे दिया जाए तो हो सकता है दोनों के बीच में जो एगनी है वह कम हो जाए और दोनों सेटलमेंट पर राजी हो जाएं और इस तरह से एक मैरिड लाइफ को बचाया जा सकता था। अगर छह महीने में भी दोनों अपना मन नहीं बदलते हैं तो फिर इस बात को मान लिया जाता था कि रिश्ता जो है वह एकदम डेड एंड पे पहुंच चुका है और इस रिश्ते के लिए mutual divorce ही सही उपाय है, जिसके बाद ऑनरेबल कोर्ट divorce ग्रांट कर दिया करते थे।
लेकिन ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के सामने पिछले कुछ सालों में बहुत सारे ऐसे केसेस आए जिसमें ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यह मार्क किया कि बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जिनमें पति और पत्नी का रिश्ता जो है वह एकदम डेड एंड पर पहुंच चुका है। इस परिस्थिति में अगर उन्हें छह महीने का और समय दिया जाता है then it will further aggravate the agony between husband and wife. तो फाइनली ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक जजमेंट में यह आदेश जारी किया कि mutual divorce में यह जो cooling off period या फिर अवेटिंग पीरियड है छह महीनों का, वह मैंडेटरी नहीं है बल्कि डायरेक्टरी है। इसका तात्पर्य यह हुआ कि अगर किसी केस में फैमिली जज को यह लग जाता है कि वह रिश्ता जो है वह बिल्कुल डेड एंड पर पहुंच चुका है, तो फिर वह उस cooling off period या अवेटिंग पीरियड को वेव ऑफ कर सकता है। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के इस जजमेंट के बाद मीडिया में जो न्यूज आई वह यह आई कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने छह महीने के इस cooling off period या अवेटिंग पीरियड को खत्म कर दिया है। अब अगर पार्टीज चाहें तो वह तुरंत mutual divorce ले सकते हैं। इस बात का असर यह हुआ कि न सिर्फ आम लोगों में बल्कि लीगल फ्रेटर्निटी में भी यह बात पूरी तरह से फैल गई कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इस छह महीने के पीरियड को पूरी तरह से समाप्त कर दिया है। लेकिन यह पूरी तरह से सच नहीं है। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने अपने उस आदेश में इस छह महीने के वेटिंग पीरियड को या फिर cooling off period को समाप्त नहीं किया था, बल्कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि अगर फैमिली जज चाहें तो वो उस छह महीने को वेव ऑफ कर सकते हैं, अगर वह नहीं चाहेंगे तो फिर यह छह मंथ का जो cooling off period है वो वेव ऑफ नहीं होगा। अब इस पूरी प्रक्रिया को आपको बेहतर ढंग से समझाने की कोशिश करता हूं। तो जब भी पति पत्नी divorce फाइल करते हैं तो divorce फाइल करने के बाद फर्स्ट मोशन होता है। फर्स्ट मोशन के बाद जब cooling off period start हो जाता है तो cooling off period start होने के पंद्रह दिनों के बाद पति पत्नी जो हैं वह एक joint waive off application file करते हैं। वेव ऑफ एप्लीकेशन में ऑनरेबल कोर्ट को यह सूचित किया जाता है कि यह जो रिश्ता है वह बिल्कुल डेड एंड पर पहुंच चुका है और इस रिश्ते में सुधार की कहीं भी कोई गुंजाइश नहीं है, इसलिए फर्दर छह महीने अगर इस केस में इंतजार किया जाए तो उसका कोई भी बेनिफिट होने वाला नहीं है। इसलिए कोर्ट से यह प्रेयर किया जाता है कि इस छह महीने के अवेटिंग या फिर कूल ऑफ पीरियड को वेव ऑफ कर दिया जाए और केस को सेकेंड मोशन पर रख दिया जाए। इस वेव ऑफ एप्लीकेशन में रखी गई बातों से अगर फैमिली जज संतुष्ट होते हैं तो फिर वह इस छह मंथ के अवेटिंग पीरियड या कूल ऑफ पीरियड को वेव ऑफ कर देते हैं और केस को सेकेंड मोशन पे रख दिया जाता है। सेकेंड मोशन के बाद तुरंत ही divorce को ग्रांट कर दिया जाता है।
लेकिन अगर फैमिली जज जो हैं वह पति पत्नी के द्वारा उस एप्लीकेशन में रखी गई बातों से संतुष्ट नहीं है और उन्हें लगता है कि पति और पत्नी को एक मौका और दिया जाना चाहिए ताकि वह अपने रिश्ते को सुधार सकें, और अगर उन्हें उस रिश्ते में सुधार की कोई भी गुंजाइश दिखती है तो फिर ऑनरेबल जज साहब उस एप्लीकेशन को रिजेक्ट भी कर सकते हैं और पति पत्नी को छह महीने तक इंतजार करने को कह सकते हैं। तो इस प्रकार से यह जो छह मंथ का कूलिंग ऑफ या वेटिंग पीरियड है यह खुद ब खुद समाप्त नहीं होता है, बल्कि इसे वेवर एप्लीकेशन फाइल करके खत्म कराना पड़ता है। और ऑनरेबल फैमिली कोर्ट के पास यह डिस्क्रिशनरी पावर होता है कि वह आपके इस वेव ऑफ एप्लीकेशन को एक्सेप्ट करें या ना करें। अगर एक्सेप्ट कर लेते हैं तो आपका यह छह मंथ का पीरियड जो है वह समाप्त कर दिया जाएगा, लेकिन अगर वह एक्सेप्ट नहीं करते हैं तो फिर आपको हर हालत में छह महीने तक इंतजार करना पड़ेगा। Therefore, as per Supreme Court, the order of this six month cooling off period is not mandatory, rather it is directory. तो आशा करता हूं मेरे यह वीडियो आपको इंफॉर्मेटिव लगा होगा और पसंद आया होगा। Thanks for watching.